Hello students, this is lecture number 9 on sequence and series. इस lecture में हम लोग harmonic progression discuss करेंगी. सबसे पहले harmonic progression क्या होता है वो समझेगे. उसके बाद nth term of harmonic progression यानि कि HP, शॉटम बोलते हैं इसको HP. इसमें sum of n terms का कोई general formula नहीं होता है, इसलिए हम nth term के बाद directs पढ़ेंगे harmonic main. तो समझते हैं कि वह हार्मोनिक प्रोग्रेशन होता क्या है तो मैं एक बेसिक सा आइडिया पहले आपको बता लता हूँ कोई भी एक ऐसी सिक्वेंस या प्रोग्रेशन जिसके अगर हर टम को उल्टा कर दिया जाए और हर टम को उल्टा करने के बाद जो नई स्रीज बनती है वो AP हो तो जिस स्रीज के या जिस सिक्वेंस के टम्स को हमने उल्टा किया था वो HP होती है ठीक है देखे टाफिशन किया है A sequence is set to an HP if the reciprocals of its terms are in AP किसी सिक्वेंस को हम HP तभी कहेंगे जब उनकी terms के reciprocals को लेने के बाद जो स्रीज बनेगी वो AP में हो It means if the sequence A1, A2, A3 is an HP अगर A1, A2, A3 is an HP है तो 1 by A1, 1 by A2, 1 by A3 up to 1 by AN AP में होगा जैसे अगर मैं एक्जामपन दो 1 by 2, 1 by 5, 1 by 8, यह 8 HP अगर आप इस sequence के terms को उर्टा करने के बाद जो सिक्वेंस मनेगी है निकी 1 by 2, 1 by 5, 1 by 8, यह HP होगी अब अगर मैं बात करूँ इसके standard appearance की तो standard appearance of HP is 1 upon A, 1 upon A plus B, 1 upon A plus 2D, 1 upon A plus 3D, 1 upon A plus N minus 1 into D यह HP का एक standard appearance है अब question हुठता है कि nth term of HP कैसे find करें यह जब भी आपको किसी question में HP का nth term find करना है तो आपको क्या करना है पहले उसके सारे terms को रेस क्रोकर कर दो यानि कि आप AP बना लो और तो AP का nth term find करना है जब आपके पास AP का nth term आ जाएगा फिर उसको उल्टा कर देना भी AP का nth term क्या लगा कि आपने AP का nth term निकाल लिया और और 1 upon A plus n minus 1 into D जो है वो HP का nth term होता है ठीक है तो इट मेंस क्या होगा कि nth term of HP will be equal to 1 upon nth term of the corresponding A जब भी आपको किसी भी HP का nth term निकालना है यह nth term find करना है तो आप उसके corresponding यानिके HP के corresponding जो AP बनी है उस AP का nth term निकालेंगे and nth term of HP will be 1 upon nth term of the corresponding AP अब यहाँ पर कुछ points जो है वो note करने के लाएगा note the first point there is no general formula there is no general formula to find to find sum of nth terms to find sum of nth terms of HP ठीक है कोई channel formula नहीं है sum of nth term find करना के HP की बच्चों कहीं बार ऐसा लगता है कि HP पढ़ लिया मतलब AP को हर जगा उल्टा कर देना है कहीं बार बच्चों मन में यह भी क्रान्तिका भी कुशन आता है कि अगर हम AP का sum of atoms निकाल लें और उसको उल्टा कर दे तो HP का sum of atoms हो जाएगा तो ऐसा नहीं है ऐसा विचार मन में नहीं आना चाहिए यह बात क्यावद और क्यावद एन एक ट्रॉम्प के लागव होती है sum of atoms पर नहीं देखो इस बात को समझो मान दो कि वह एक त्याम कर लेते हैं आपके पास टू थ्री फोर यह एक AP है और इसके तीन ट्रॉम का sum कितना आ रहे है तीन ट्रॉम्प का sum 9 आगे sum 9 आगे 3 ट्रॉम्प अगर आप इन ट्रॉम्प को उल्टा कर दो यानिकि आपका बन गया 1 by 2 1 by 3 1 by 4 यह HP में 3 ट्रॉम्प यह HP में अब अगर आप इनका sum निकालतो हो 3 ट्रॉम्प का मानलो कि आपको यह ना देख इसके में लिए दिया होता कि में यह HP है इसके 3 ट्रॉम्प का sum बता हो तो आप क्या करते इसके corresponding sum निकालो कितना है 1 by 2 plus 1 by 3 plus 1 by 4 एलसें कितना आ गया 12 एलसें 12 आ गया तो यह गया 6 plus 4 plus 3 13 by 12 अब आप इसके उल्टा कर दो तो कितना है 12 by 13 जबकी sum कितना था 9 तो ऐसा नहीं करना है कि आप AP का sum of atom निकालतो उसको उल्टा कर दो तो उसससे आंसर नहीं आएगा तो पहली बात की एकक्तम दिमाग में बिठा there is no general formula to find sum of n terms of HP. second point second point है if ABC are in HP if ABC are in HP then B equal to 2AC upon A plus C और यह if and only if condition होगी है आपने जो है AP में पढ़ाता कि ABC AP में है तो B equal to A plus C by 2 या ऐसे कहलों कि 2B equal to A plus C जब ABC GP में होते हैं तो B square equal to A C और अगर ABC HP में है तो B equal to 2AC upon A plus C होता है यह कैसे आए इंसा मज़ें दो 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 ABC R in HP इसका मतलब यह हुआ कि 1 upon A, 1 upon B, 1 upon C are in A यह AP में होते हैं अगर ABC HP में है तो 1 by A, 1 by B, 1 by C अगर यह AP में है तो मैंने आपको बता है तो बीच वाले का डबल, कौन है वालो का टोटल यहने कि 2 into 1 by B equal to 1 by A plus 1 by C तो 2 by B equal to A C जो है यहाँ पर LC मा आ गया और यह A plus C हो गया तो B की जो है लुक जो क्या आ गई B equal to 2 AC upon A plus C तीसरी बात अगर किसी भी sequence में कोई term 0 है तो वो HP नहीं हो सकती मतलब यह हुआ कि HP का कोई भी term 0 नहीं होता तो यह तीनों point आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखने हैं और हम अब आगे बढ़ते हैं अग्यामकल बागो इद थर्ड शिक्स और लास्ट टम ओफ ए एच्टी आर वन बाई थ्री वन बाई फाइव एंड थ्री अपन टू जिरो थ्री find the number of terms in HP एक HP की आपको third term दे लिए six दे लिए लास्ट दे लिए तो number of terms कुछ है उसमें कितने हो तो हमने मान लिया let a be the first term let a be the first term and d small d be the common difference common difference of corresponding a corresponding a अब question बोलागे कि में third term HP का जो है वो one by three है तो third term HP का one by three है it means third term AP का three होगा तो a plus 2b equal to three पहले equation HP का 6th term one by five है तो AP का 6th term five होगा it means a plus 5d equal to five इसे आप second मान लो इसमेंचे इसको separate किया तो 3d equal to two means d की value है वो two by three आगे डी की value two by three और d हम यह आपर put करेंगे तो एक वल्ड क्या जाएगा एक वल्ड थ्रे माइनस four by three मतलब five by three तो a की और d की value हो मिलगी यह AP का first term और AP का common difference हमें मिलगी अब यह बला कि जो HP है उसका last term three upon two zero three है इसका मतलब AP का last term two zero three upon three हुआ last term of corresponding AP will be equal to two zero three upon three और last number formula क्या होता है AP का a plus n minus one into d तो equal to two zero three by three a की value क्या है a की value है 5 by three plus n minus one into d की जो value है वो two two by three है equal to two zero three by three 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 cancel हो गया तो n minus one into two equal to one ninety eight यह फाइल जर्याग सब्टेट हो गया तो n minus one is equal to ninety nine तो n equal to hundred तो number of terms AP में जो है वो hundred है तो number of terms को उल्टा नहीं करते भाई ठीक है तो number of terms दो है वो HP में भी hundred होंगी यही कुछा गया कि number of terms बताओ HP में तो वो number of terms is hundred example two find the seventh term of the series one by three plus eight by twenty three plus four by eleven plus तो आप देखो कि अगर आप इन टम्स को उल्टा कर लें तो थ्री है ट्वेंटी थ्री बाई एट एलेवन बाई फोर यह एपी में इसमें साब इसको सब्टेट कर लो 23 by eight minus three तो कितना लेगा minus का one by eight 11 by four में से आप 23 by eight को सब्टेट करते हो तो भी minus one by eight आ रहे इसका मतलब यह एपी में है तो terms को उल्टा करने के बाद एपी बना इतमीं जो गिवन स्रीज है वो HP है तो हम क्या करेंगे इस एपी का सेवन्थ term फाइल करेंगे और उसको उल्टा करते हैं तो हमाले पास HP का सेवन्थ term आ जाए तो सेवन्थ term of ap will be equal to a plus 6d a जो रहा है एपी का यह रिक फर्स term को 3 है plus 6 और common difference minus 1 by 8 तो होगे 3 minus 6 by 8 मतलब 3 by 4 मतलब 9 by 4 यह ap का सेवन्थ term है and hence 7th term of HP यहने कि जो स्रील में गिवन है उसका 7th term will be equal to 4 by 9 क्लियर है एक और बहुत easy से example ले लेता है find the 4th term of an HP whose 7th term is 1 by 20 and 13th term is 1 by 38 उस ap का 4th term बताओ जिसका 7th term 1 by 20 हो और 13th term 1 by 38 है ठीक है तो हमने माल लिया कि जो ap है इसके corresponding उसका 1st term a है और d with the common difference let a first term and d be the common difference of the corresponding a अब जुकि HP का 7th term 1 by 20 है तो ap का 7th term 20 होगा तो 7th term of ap will be equal to 20 it means a plus 6d equal to 20 इसे आप फर्स्त माल लोगा a plus 6d equal to 20 13th term of HP 1 by 38 है तो 13th term of ap will be equal to 38 जब आप इसे simplify करोगे तो 6d equal to 18 मतब डी की वेली तो इतने आगे डी इक्वल टू 3 और d3 है तो एक इतने आगे है तो तो ए और दी मिल गया में यहां से पूछा है कि बही 4th term बताओ HP का तो 4th term आप ap का निकल लो 4th term of ap will be equal to a plus 3d a plus 3d a की वेली 2 है 3d होगे 9 यह लिगे 11 so 4th term of HP will be equal to 1 upon 4th term of the corresponding AP तो 1 upon 4th term of AP क्या है 1 by 11 हुए है ना यह इसका है एक्जाम्पल 4 यह थोड़ा mixed profile का है question if a, b, c, d being GP and a to the power x equal to b to the power y equal to c to the power z equal to b to the power w then prove that x, y, z, w, r in HP देखोगा है a, b, c, d, g, p में है और यह हमें क्या मान है तो हमने मान लिया let a to the power x equal to b to the power y equal to c to the power z equal to d to the power w equal to suppose k है ऐसा हमने के मान लिया अब अब अगर हमें तीनों को ढख लें इसमें तो a की पावर x equal to k it means a, a क्या जाएगा a क्या जाएगा a क्या जाएगा a क्या जाएगा k की पावर 1 by x यहां से b की दना जाएगा k to the power 1 by y c क्या जाएगा k की पावर 1 by z और d क्या जाएगा k to the power 1 by y एक बत्ती होगी also question बोलागे थी a, b, c, d, g, p में है तो b upon a will be equal to c upon b equal to d upon c gp में a, b, c, d तो b by a करेंगे b upon a तो क्या जाएगा k की पावर 1 upon y minus 1 upon x यह b by a की value होगी c by b क्या बन जाएगा c by b k to the power 1 by z minus 1 by y और d by c की value क्या जाएगी d upon c करेंगे तो k की पावर 1 upon w minus 1 upon z तो कि यह सभी k की पावर्स में है मतलब बे स्केम है और equal to लगाव है इसका उतलब powers will be equal तो जब powers equal होगी तो इसका मतलब 1 by y minus 1 by x equal 1 by z minus 1 by y equal 1 by w minus 1 by z अगर आप इस expression को ध्यान से देखो हो तो आप इससे निसकर्स यह निकाल सकते हो कि 1 by x कॉमा 1 by y कॉमा 1 by z कॉमा 1 by w आर इन एप यह एपी में होगी और अगर यह एपी में है 1 by x क्यों है एपी में क्योंकि देखो इसमें से इसको सब्टेट के second term is first term third minus second fourth minus third मतलब यह एपी में है तो जब आप इनकी terms को उल्टा करोगी तो x y z w किसमा आप यह एच्टी में यह हमें प्रूफ करना था एक्जाम्पल 5 यह बहुत अच्छा कोश्चन है और इसके बाद हम एक ऐसा ही कोश्चन आपको करने क्यों देंगे ठीक है a x y z b are in a p और in h p मतलब क्या है x y z का product 55 होगा अगर a x y z b ap में हो और x y z का जो product है वो 343 by 55 होगा अगर a x y z b are in h p find the values of a and b given that they are positive integers ठीक है तो पहले हम यह मारे खलता है कि वह a a x y z b are in a p a p में तो x into y into z की जो value हो 55 ठीक है पहले ही एक रिमें है तो इसका जो d है common difference d यह क्या जाएगा b minus a upon 4 भई b जो एसका फिप्टर टाम है ना तो आप सीजा का मुनों लगा सा तो b equal to a plus 4d तो d की value b minus a by 4 आगे जब हमें d मिल गया x क्या होगा x equal to a plus d a plus d तो a plus d की value क्या होगी b minus a by 4 4a तो यह जाएगा 3a plus b upon 4 यह आपका x आगे y क्या होगा y equal to a plus 2d a plus 2 into b minus a by 4 तो 4a और minus का 2 यह जाएगा 2a plus 2b by 4 और z क्या होगा a plus 3d तो a plus 3 into b minus a upon 4 मतलब a plus 3b by 4 तो हमने यहाँ पर क्या किया जो x, y और z की value है वो a और b की time में find करें अब हमें given क्या है कि जब a x, y, z, b a, p में होते हैं तो x into y into z का जो product है 55 तो according to the question x, y, z 55 है जब a x, y, z, b a, p में है तो x, y, z की value लग दो तो 3a plus b by 4 into y की value है 2a plus 2b by 4 into a plus 3b by 4 ये value 55 इसे आप equation 1 माद दो ठीक है अब हम क्या करेंगे अब हम लेके चलेंगे 1 by b, a, p में होगे तो 1 by b जो हो फिप्ट टाम है इसका तो जब हम इस a, p का common difference निकालेंगे चाओ दोसको d रखलो ना मेंचे d' लखलो, तो आजाएगा a minus b upon 4a किकि आप या पर formula ये लगा लेना 1 by b equal to 1 by a क्योंकि 1 by b जो हो फिप्ट टाम है और 1 by a जो हो फिर्स टाम है इसका प्लस 4b तो ये formula आपके d की value d' मान है तो d' मान लो ये आजाएगी तो 1 by x होगा 1 by a plus d' सिंप्लिफाई करके x की value आएगी 4ab upon a plus 3b y आजाएगा z आजाएगा question के according जब x a x y z b hp में है तो उनका जो x into y into z है वो 343 by 55 है तो also जब हम ये menu अब हम इन तेनों के multiply करेंगे hp के साब से तो आएगा 343 by 55 तो 4ab upon a plus 3b into 2ab upon a plus b into 4ab upon 2a plus b is equal to ये कितना है 343 by 55 इसे आप second equation मान लेगे second equation को first से divide करो second को जब आप first से divide करोगे तो आपके सामने ये बचे का खाली a into b का whole cube equal to 7 का cube ये इसका मतलब ही हो गया थी a into b 7 आगे अब question में बोला गया था कि a और b positive integers है positive integers और दोनों का आप जो multiplication है वो 7 आपके प्राइम नंबर आ रहा था दो possibilities है a equal to 1 हो b equal to 7 हो या a equal to 7 हो b equal to 1 ठीक है 99 में आगे आपको आपको अच्छे से question अब ऐसे ही same question में आपको करने के लिए दे रहा हूँ आंसर लिखे दूँगा जरूर ड्राइ करना Example 6 यह विल्ट्व ऐसे ही question है बस खालेक दो नम्बर चेंज की है तो आप ऐसे ही इसको ट्राइक प्राइक करना जैसे के आपने अग्जाम धे है और इसका जो answer है answer आएगा 1 और 3 तो ट्राइ कर लेना ठीक है एक्जाम्पल 7 एक एक एक्ज़्पी है जिसका एमेथ टर्म एन है और एनेथ टर्म एनेथ टर्म फाइंड तो हमने मुआ लेगे लेट एज़ बीदर फर्स टर्म एनदी भीदर ओमन डिफ्रेंस और कोर्स्पोंडिंग एक लिए को मलिफ्रेंस और कोर्स्पोंडिंग अब एच्पी का एमेथ टर्म एन है Mth term HP का N है तो Mth term AP का क्या होगा 1 by N तो Mth term of AP will be equal to 1 by N इसका मदल यह हुआ कि A plus M minus 1 into D equal to 1 by N इसे आप फर्स्त मान लो इसी तरिके से Nth term of AP is equal to 1 by M तो A plus N minus 1 into D equal to 1 by M और याद गुरू यहीं क्योशन हम आप लेक्चर 1 में सिखा चुआ है अर्थमेटिक प्रोविशन में लेक्चर 1 में आगे था यहीं क्योशन जब हमने Nth term of AP पढ़ा था तो इन दोनों को solve करने के बाद A की value भी 1 by MN आती है और D की value भी 1 by MN आती है ठीक है यह solve कर रही होगा आप इसी ली अब पूछेंगे M plus Nth term बताओ HP का तो M plus Nth term of AP बताओ पहले M plus Nth term of AP will be equal to A plus M plus N minus 1 into D तो 1 by MN plus M plus N minus 1 into 1 by M तो 1 by MN plus M plus N upon MN M plus N पूछें M plus N upon MN minus 1 by MN अंदर में इससे यह कैंचल जाएगा तो क्या आगे M plus N upon MN यह जो M plus N upon MN आया है यह क्या है This is M plus Nth term of AP AP का है यह तो M plus Nth term of the HP क्या होगा? उल्टर पूछ MN upon M plus N यह हमें प्रूफ करना है One more example यह आयती प्रूफ कुछा भी आचुका है गवा If A1, A2, A3, AN are in HP then prove that A1, A2 plus A2, A3 plus A3, A4 plus up to plus AN minus 1, AN will be equal to N minus 1 into A1 into AN देखो A1, A2, A3, AN HP में है इसका मतलब यह हुआ कि 1 by A1 1 by A2 1 by A3 1 by AN यह किज में होंगे? A P में होंगे It means अगर आप second term में से first term सुप्टेट करते हो third मारे second करते हो तो 1 upon A2 minus 1 upon A1 will be same as 1 upon A3 minus 1 upon A2 will be same as 1 upon A4 minus 1 upon A3 equaled और लास्ट ली 1 upon AN minus 1 upon AN minus 1 यह सब जो है common difference के पराबर होंगे A P के तो यह हमने D मान अगर मैं फर्स्ट लास्ट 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 को देखूं मतलब इसको ले ले थे equal to D तो यह अच्छली ऐसा बन रहा है A1 minus A2 upon A1 A2 equal to A2 minus अच्छा इसको देखने तो खले D आगे हैं यह D के पराबर हो गया ऐसी second को और D के पराबर रख्टेंगे तो यह आजाएगा A2 minus A3 upon A2 A3 equal to D यहाँ से आजाएगा A3 minus A4 upon A3 into A4 equal to D और लास्ट में A N minus 1 minus A N upon A N minus 1 into A N equal to D यह पहले हमारे पास आगे अब जो हमें प्रूस्ट करने हैं उसके हिसाफ से देखो A1 A2 यह left hand side ले लिया हमने तो A1 into A2 की वह लिखे आगी देखो A1 into A2 को यहाँ ले जाओ देखो तो A1 A2 की जगा आप लिख सक्क्ठे हो A1 minus A2 upon D यह पैरी टंपर गया आपकी प्लस सेकंड टंप की A2 A3 तो A2 A3 आसे देखो A2 माइनस A3 अपॉन D प्लस लास्ट में क्या बन जाएगा A N माइनस 1 A N यह बन जाएगा A N माइनस 1 माइनस A N अपॉन D जब आप D आजिसे में ले लोगे तो A2 A3 यह सब कर जाएगे केवल A1 और A N बचेगा मतलब यह हो गया A1 माइनस A N अपॉन D यह आप अब क्वेशन होता है कि हमें प्रूफ तो यह करना था N माइनस 1 इंटू A1 A N तो यहाँ पर आप एक बात देखो बस बहुत छोबी सी बात है यह 1 बाई A1, 1 बाई A2, 1 बाई A P में है तो 1 बाई A N जो है वो इस A P का N अस्टरम है तो 1 अपॉन A N को आप लिख सकते हो 1 बाई A1 प्लस N माइनस 1 इंटू D इसको ठागे दर लेगो तो 1 अपॉन A N माईनस 1 अपॉन A1 एकवल टो N माईनस 1 अपॉन B तो जब आप इसका यहाँ पर लिख लोगे तो A1 माईनस A N अपॉन A1 A N बने का देखो यही चलिए सा तो क्या आगे देस एकवल टो N माईनस 1 इंटू A1 A N यहाँ से लिंक कर दो तो यहाँ पर हार्मोनिक प्रोग्रेशन का जो बेसिक इंट्रॉक्षन था वो खत्म होता है अब नेक्स लेक्षर में लोग हार्मोनिक में पढ़ेगी हार्मोनिक में क्या होता है प्योंकि जैसा हम आपको बता चुके कि HP का Sum of N Terms का तुक्षा फॉब्ला होता नहीं इसलिए सब्सक्राइब हार्मोनिक मेन दो नंबर का क्या होता है तीन का क्या होता है सिंगल हर्मोनिक मेन की बात करने है फिर दो नंबर्स के बीच में एन हर्मोनिक मेन insert करेंगे उसके बाद कुछ प्रोलम्स डिसक्स करेंगे जो अर्थमेटिक मीन, जोमेटिक मीन और हर्मनिक मीन के कौहन हो ठीक है तो आज अलेक्षिर यहीं कर समाद से थैंक्यू